नमस्ते मित्रों, एक्सेलेंस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हर खबर सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और सभी के साथ शेयर करें। धन्यवाद।
हेलो दोस्तों तो आज इस वीडियो में GDS rule three transfer portal के संबंध में बातचीत करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि GDS के लिए rule3 का ट्रांसफ़र portal ओपन कर दिया गया है और पहले GDS के लिए ट्रांसफ़र ऑफलाइन किया जाता था, ठीक है, डिवीजन ऑफिस में जाकर apply करना पड़ता था। लेकिन दोस्तों, अब से rule3 ट्रांसफ़र portal के माध्यम से GDS का ट्रांसफ़र किया जाता है। लेकिन दोस्तों, rule3 portal पर apply करने के समय GDS, GDS कैंडिडेट्स कुछ प्रॉब्लम फेस कर रहे थे और वो सारे प्रॉब्लम का सलूशन इस चैनल पर उपलब्ध है। दोस्तों, अगर आपको भी GDS TRCA not mapped, working office not mapped ये सारे प्रॉब्लम दिखा रहा है apply करने के समय, तो आप चैनल विजिट करके वो सब वीडियो देख सकते हैं और उधर पर इस ये सारे प्रॉब्लम का सलूशन दिया गया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आज आलोचना करेंगे कि इधर देखिए, एक दोस्त ने कमेंट किया था, one GDS had already availed rule 3 in last December, can she again apply for rule 3? मतलब कि last दिसंबर में ही जब rule3 का साइकिल 1 आया था तो तब एक GDS ने ट्रांसफर के लिए apply किया था, तो वो अब फिर से क्या rule3 का साइकिल 2 में जो अब ओपन हो गया है portal, तो उसमें क्या ट्रांसफर के लिए apply कर सकता है? तो दोस्तों, इसका सीधा-सीधा जवाब है हाँ, आप apply कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप मेल कैंडिडेट है तो आप दो बार ट्रांसफ़र के लिए apply कर सकते हैं और अगर फीमेल कैंडिडेट है तो तीन बार ट्रांसफ़र के लिए apply कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप फिर से apply करते हैं तो apply करने के समय कुछ बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा, पड़ेगा, तो वही सारे बात इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों, apply करने के समय ऐसा कुछ ओपन विंडो ओपन होगा आपके सामने। तो इधर पर देखिए एप्लीकेशन डिटेल्स, इधर पर दिया जाएगा अप्लाइंग ग्राउंड्स, तो आपको इस पर सिलेक्ट पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा ऑप्शन दिया जाएगा, PWD grounds, spouse grounds, general grounds. अगर आप जनरल ग्राउंड्स के मतलब कि नॉर्मल ट्रांसफर के लिए apply करना चाहते हैं तो जनरल ग्राउंड्स सिलेक्ट कीजिएगा, और स्पाउस ग्राउंड में अगर आप ट्रांसफर लेना चाहते हैं तो स्पाउस ग्राउंड सिलेक्ट कीजिएगा, और अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो पीडब्ल्यूडी सिलेक्ट कीजिएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इधर आते हैं सेकेंड नंबर पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इधर पर देखिए लिखा है number of times rule 3 availed, मतलब कितने बार आप rule3 अवेल कर चुके हैं। तो दोस्तों, क्योंकि आप पहले एक बार rule3 का साइकिल 1 में apply किए थे तो आप इधर पर 1 लिख दीजिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम apply कर रहे हैं ट्रांसफ़र के लिए तो इधर आप 0 लिख दीजिएगा दोस्तों। ठीक है, मतलब कि पहले कितने बार आप ट्रांसफ़र के लिए apply कर चुके हैं वो इधर पर वो नंबर एंटर करना पड़ेगा। अगर आप पहले दो बार ट्रांसफ़र के लिए apply कर चुके हैं और दो बार आप ट्रांसफ़र ले चुके हैं तो इधर 2 लिखना पड़ेगा। और अगर आप पहली बार apply कर रहे हैं ट्रांसफर के लिए तो इधर जीरो लिख देना है। और देखिए दोस्तों, last availed Date मतलब कि last कब आपने Rule3 अवेल किया था, मतलब कि Rule3 के माध्यम से last कब आपका ट्रांसफर हुआ था। तो दोस्तों अगर आप Rule3 का साइकिल 1 में ट्रांसफर लिए थे तो जिस दिन आपका ट्रांसफर अप्रूव हुआ था तो उस दिन का date इधर लिख देना है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप ये समझ गए हैं कि इधर पर क्या लिखना है। पहले तो अपना अप्लाइंग ग्राउंड सिलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद कितने बार आप Rule3 का सुविधा ले चुके हैं वो इधर पर नंबर एंटर करना पड़ेगा। और थर्ड है last availed Date, मतलब कि last कौन सा date में आप ट्रांसफर के लिए apply करने पर आपका ट्रांसफर अप्रूव हुआ था, मतलब कि कौन सा date में आप last Rule3 का सुविधा लिए थे वो इधर लिखना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और कुछ कैंडिडेट्स ये भी क्वेश्चन कर रहे थे कि क्या एक बार में एक ही डिवीज़न में apply कर सकते हैं, क्या एक बार apply करने के समय एक से ज़्यादा डिवीज़न में apply कर सकते हैं? इसका जवाब है दोस्तों नहीं, आप सिर्फ एक ही डिवीज़न के vacancy के लिए ही ट्रांस apply कर सकते हैं ट्रांसफर के लिए। इधर आप पहले सर्कल सिलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद डिवीज़न सिलेक्ट कीजिएगा, तो एक ही डिवीज़न में जितने सारे वैकेंट पोस्ट होगा ट्रांसफर के लिए तो वो सारे इधर दिखाएगा। ठीक है दोस्तों, और एक सवाल आ रहा है कि टेंटेटिव vacancy क्या होता है। तो दोस्तों मान ले कि एक कैंडिडेट है वो और कोई vacancy पोस्ट के लिए apply करता है ट्रांसफर portal में, तो उसका जो पहले वाला पोस्ट है वो तो अब वैकेंट हो जाता है। ठीक है, तो अगर उसका ट्रांसफर अप्रूव हो जाता है तो वो दूसरा पोस्ट पर चला जाएगा और उसका खुद का पोस्ट वैकेंट हो जाएगा। ठीक है, और अगर ट्रांसफर अप्रूव नहीं होता है तो वो पहले वाला पोस्ट में ही रह जाएगा, दूसरा वैकेंट पोस्ट में नहीं जा पाएगा। तो दोस्तों यही है टेंटेटिव vacancy. ठीक है, अगर कोई कैंडिडेट का ट्रांसफर अप्रूव होता है तो उसका जो पहले वाला vacancy था वही है टेंटेटिव vacancy. इसको टेंटेटिव क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये परमानेंट नहीं है। उसका अगर ट्रांसफर अप्रूव होता है तो ही उस टेंटेटिव vacancy पर आप ट्रांसफर ले सकते हैं। अगर वो कैंडिडेट का ट्रांसफर अप्रूव नहीं होता है तो वो vacancy आपके लिए कैंसिल हो जाता है, उधर पर आप ट्रांसफर नहीं ले सकते हैं। दोस्तों इधर पर साफ साफ लिखा गया है, post showing as tentative vacancy is based on the candidate applied which is subjected to confirmation of transfer to the original candidate only. ठीक है, मतलब ओरिजिनल कैंडिडेट का ट्रांसफर अप्रूव होने पर ही आप टेंटेटिव vacancy में ट्रांसफर ले सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और दोस्तों, आप लोग इस चैनल का जो official all India GDS group Telegram channel है, उधर ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। उधर हर document, हर नोटिस सबसे पहले आपको दिया जाता है। तो उस टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और दोस्तों, इस विषय में अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है तो वीडियो का कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, आपका हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। धन्यवाद।
तो दोस्तों, आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे और भी ढेर सारे खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।